Hello students, welcome to AffairsCloud. My name is Vikas Rana. Students, हम best of the best current affairs provide करते हैं। आप हमारी एप्लीकेशन कैरियर क्लाउड को जाके चेक कर सकते हैं, जहां पर आप इजीली आपको वेरियस कोर्सेज देखने को मिलेंगे, क्विजेज अटेम्प्ट करने को मिलेंगी, पीडीएफ्स मिलेंगी, जो कि आपकी प्रिपरेशन में बहुत ज़्यादा हेल्प करने वाली हैं। हमारा जो सेशन है, हमारा जो कोर्सेज है, ये क्यों टॉप नॉच रहते हैं? क्योंकि जो हमारी एप्लीकेशंस हैं, हम यहाँ को वेराइटी ऑफ क्वेश्चंस प्रोवाइड करते हैं, वेराइटी ऑफ नोट्स प्रोवाइड करते हैं, जहाँ पर आपको कॉन्टेंट मिलेगा both Hindi as well as English में। आपको क्या करना है, हमारी एप्लीकेशन को डाउनलोड करना है गूगल ऐप स्टोर से, जो कि आप इजीली कैरियर्स क्लाउड के नाम से सर्च करके डाउनलोड कर सकते हैं। And once you have downloaded, आपको लॉगिन करना पड़ेगा with your Gmail ID. And login करने के बाद आपको हमारी जो भी कोर्सेज हैं वो यहाँ पर आपको सारे देखने को मिलेंगे। जो भी आपको क्विज अटेम्प्ट करनी है वो देखने को मिलेगी, आपको ई बुक्स मिलेंगी, यहाँ पर पाथ मिलेंगे आपको। एंड जैसे मैंने आपको बताया, हम डेली बेसिस पे, वीकली बेसिस पे और मंथली बेसिस पे करंट अफेयर्स अपलोड करते हैं, both in Hindi as well as English language. यहां पर आप देखेंगे जो डेली बेसिस पे आपको नोट्स प्रोवाइड किए जाएंगे, फिर आप यूट्यूब पे वीडियो देख सकते हैं, उसके बाद आप आके इस एप्लीकेशन पे क्विज अटेम्प्ट कर सकते हैं डेली बेसिस पे, जो कि बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहने वाले है। सिमिलरली वीकली बेसिस पे भी आप ये करेंगे, जो करंट अफेयर्स हैं उसकी आपको पीडीएफ मिलेगी एंड आप क्विज अटेम्प्ट कर सकते हैं वीकली बेसिस पे भी, जो कि आपकी प्रिपरेशन को एक स्टेप आगे लेके जाएगा। एंड फिर ऐसे ही जो मंथली बेसिस पे आपको हंड्रेड क्वेश्चंस की इंपॉर्टेंट पीडीएफ मिलेगी, वो आप रिविजन के लिए एक बहुत अच्छा सोर्स रहेगा आप सभी स्टूडेंट्स के लिए जो गवर्नमेंट एग्जाम एस्पिरेंट्स हैं। इसी के साथ साथ आप देखेंगे हम बैंकिंग और इकोनॉमी के करंट अफेयर्स प्रोवाइड करते हैं आपको, हम state wise current affairs provide करते हैं, चाहे वो उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश, त्रिपुरा, तेलंगाना, कोई भी स्टेट हो। नॉट जस्ट दिस फ्रेंड्स, इसी के साथ साथ देखेंगे हम आपको टॉपिक वाइज करंट अफेयर्स भी प्रोवाइड करते हैं और ये टॉपिक्स बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं। टॉपिक्स देखें तो जैसे important days, national affairs, international affairs, sports, defence, science and technology, apps and web portals, name the topic और आपको उस टॉपिक के यहाँ पे करंट अफेयर्स देखने को मिलेंगे। जो भी गवर्नमेंट स्कीम्स लॉन्च की जाती हैं, जो भी एमओयू साइंस किए जाते हैं, जो भी इंडेक्सेस एंड रिपोर्ट्स आती हैं, वो सारी हमारे द्वारा कवर की जाती हैं, ताकि स्टूडेंट को one of the best experience मिल सके करंट अफेयर्स का और उनको इधर उधर ढूंढना ना पड़े कॉन्टेंट, जहां पर हम आपको सारा कॉन्टेंट एक ही जगह पे प्रोवाइड करा देते हैं। हेलो फ्रेंड्स, कैसे आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे। तो दोस्तों आज की वीडियो में हम 10 फरवरी के इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स डिस्कस करेंगे। ये सेशन आप सभी के लिए काफ़ी हेल्पफुल रहेगा, तो एंड तक बने रहिएगा। कल फ्रेंड्स मैंने आपको होमवर्क क्वेश्चंस दिए थे, तो उनका करेक्ट आंसर आ गया है। गर्विता जी के द्वारा सभी आंसर्स यहाँ पे सही दिए गए हैं, तो आप इनके यहाँ से आंसर को चेक कर सकते हैं।
पहला क्वेश्चन आ जाता है, मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस ने अभी एक एग्रीमेंट साइन किया है किस कंपनी के साथ ताकि 41 मॉड्यूलर ब्रिजेस को प्रोक्योर किया जा सके। ठीक है, I repeat, ministry of defence के द्वारा ये एग्रीमेंट साइन किया गया था किस कंपनी के साथ? एल एंड टी के साथ ये एग्रीमेंट साइन किया गया 41 मॉड्यूलर ब्रिजेस को प्रोक्योर करने के लिए। और इसके लिए जो अमाउंट स्पेंड किया जाएगा वो है 2585 करोड़, दैट मीन्स 2585 करोड़ रुपीस स्पेंड किए जाएंगे ताकि 41 मॉड्यूलर ब्रिजेस को प्रोक्योर किया जा सके। और ये किसको दिए जाएंगे? इंडियन आर्मी को। फिर क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि इनको डेवलप किसके द्वारा किया जाएगा, तो ये जो बनाए गए हैं डीआरडीओ के द्वारा इनको डेवलप किया गया है। ठीक है, यहाँ पे हम देख सकते हैं ये आपके मॉड्यूलर ब्रिजेस रहेंगे, इंडिजीनियसली बिल्ट हैं, इंडिया में ही बनाए गए हैं, डीआरडीओ के द्वारा इनको बनाया गया है। 41 ये मॉड्यूलर ब्रिजेस रहेंगे, इंडियन आर्मी को ये सप्लाई किए जाएंगे, एल एंड टी के द्वारा इनको प्रोक्योर किया जाएगा और बनाया गया है डीआरडीओ के द्वारा। ठीक है, और मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस ने इसके लिए कॉन्ट्रैक्ट साइन किया था twenty two thousand five hundred eighty five crore rupees के लिए। ऑलराइट, काफ़ी इंपॉर्टेंट याद रखेंगे। और इनको बनाया गया है आत्मनिर्भर भारत मिशन के अंडर ताकि इंडिया में ही डिफेंस को हम बढ़ा सकें, इंडिया में ही डिफेंस का प्रोडक्शन बना सकें, ताकि हमें डिफेंस से रिलेटेड इक्विपमेंट्स को बाहर कंट्रियों से, दूसरी कंट्री से प्रोक्योर ना करना पड़े। Next, bi monthly monetary policy अभी ये रिलीज की गई थी आरबीआई की। इसमें सबसे पहले तो याद रखो जो रेपो रेट बढ़ा के कितना कर दिया गया है, 6.4% का रेपो रेट यहाँ पे कर दिया गया है। ठीक है, बाय मंथली पॉलिसी में। फिर इसी के साथ आई रिपीट 6.5% का कर दिया गया है। यहाँ पे 25 बेसिस पॉइंट आपका रेपो रेट बढ़ाया गया था आरबीआई के द्वारा। ठीक है, इसी के साथ साथ क्वेश्चन आ रहा है कि इंडिया की एक्सपेक्टेड जीडीपी कितनी रहेगी फॉर फिस्कल ईयर 24, मतलब 2023-24 के लिए जो इंडिया की एक्सपेक्टेड जीडीपी ग्रोथ रहेगी वो कितनी रहेगी, 6.4% की। इवन आरबीआई के द्वारा अगर मैं पूछूं रिटेल इन्फ्लेशन कितना है, कितना इंडिया में इन्फ्लेशन है अभी, और इसी के साथ साथ बता दो जो टारगेट रहेगा इन्फ्लेशन को कंट्रोल करने का वो कितना है। तो अगर हम देखें जो कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स सीपीआई कहें या रिटेल कहें, रिटेल इन्फ्लेशन कहें, वो कितना है 5.3 का परसेंट का। और इंडिया का जो टारगेट है कि हमें 2024 तक इस इन्फ्लेशन को कितना लाना है, अंडर 4% लाना है। 2 से 6% के बीच में जो आपका इन्फ्लेशन होता है वो एक्सेप्टेबल होता है, लेकिन इंडिया का टारगेट है कि हम इन्फ्लेशन को 4% से भी नीचे लाने की इन्होंने बात की बाय 2024। तो ये है आपकी मॉनेटरी पॉलिसी आरबीआई की बाय मंथली मॉनेटरी पॉलिसी, जिसमें डाटा रिलीज किया गया जीडीपी 6.4%। अभी जो इन्फ्लेशन है, रिटेल इन्फ्लेशन है, सीपीआई का डाटा है वो है 5.4% का। और यहीं पे जो रेपो रेट की अगर हम बात करें, बढ़ा के कितना कर दिया गया है, आपका रेपो रेट बढ़ा के कर दिया है 6.5%, और अभी रिसेंटली 25 बेसिस पॉइंट से इसको बढ़ाया गया था।
ठीक है, चलिए नेक्स्ट पे आते हैं। नेक्स्ट हम बात करते हैं अभी recently which of the organisation is offering RuPay credit cards on UPI. ये जो रोप क्रेडिट कार्ड नहीं है, इसको ऐसे समझिए, which of the following is offering RuPay credit card on UPI. ठीक है, रोप नहीं है ये, करेक्ट कीजिएगा। So which of the following is offering RuPay credit card on UPI for the first time, ये कौन कर रहा है? ये आपका कर रहा है मोबीक्विक। मोबीक्विक क्या है? MobiKwik is one of the payment app and ये पहली फिनटेक कंपनी बन गई है इंडिया में जिन्होंने सपोर्ट किया है रूपे क्रेडिट कार्ड्स को ऑन यूपीआई। फर्स्ट फिनटेक, ये वो पहली फिनटेक बन गई है पहली जिन्होंने रूपे क्रेडिट कार्ड को एक्सेप्ट किया है on UPI. UPI unified payment interface, और हम जानते हैं इसको मोर देन 10 प्लस कंट्रीज में अब यूज़ किया जा रहा है। एनपीसीआई के द्वारा इसको लॉन्च किया गया था, एनपीसीआई आपका 2016 में आया था। ठीक है, एंड अब कोई बड़ी बात नहीं होगी, आप आने वाले 4 से 5 साल में देखेंगे तो यूपीआई और ज़्यादा कंट्रीज में यूज़ किया जाने लगेगा, क्योंकि it is one of the best payment solution. आप इससे एक अकाउंट से दूसरे बैंक अकाउंट में पैसा ईजिली भेज सकते हैं जस्ट बाय स्कैनिंग इट, और ये बहुत फास्ट और ईजी वे ऑफ पेमेंट है। और आप इसी की बदौलत देखेंगे इंडिया में जो नंबर ऑफ ट्रांजैक्शंस हम देखते हैं ऑन अ रिकॉर्ड वॉल्यूम देखा गया है पिछले 1-2 सालों में, सबसे ज़्यादा ट्रांजैक्शन इंडिया में होती है और ऑनलाइन का हब बनने वाला है इंडिया, आप आने वाले कुछ सालों में देखिएगा। यहीं पे देखें तो मोबीक्विक क्या है, ये एक पेमेंट ऐप है of one MobiKwik systems limited and ये पहली फिनटेक ऐप बन गई है इंडिया की to support RuPay credit cards on UPI. ठीक है, एनपीसीआई ने अलाउ किया मोबीक्विक को to offer customers the facility to make UPI payments through RuPay credit cards. चलिए फिर इसी के साथ साथ ध्यान रखेंगे जो लिमिट की अगर मैं बात करूं तो क्या लिमिट रहती है यूपीआई की, जो फंड ट्रांसफर की है वो क्या रहती है लिमिट यूपीआई की। नॉर्मल देखेंगे तो 1 लाख रुपीस होती है आपकी ट्रांसफर की लिमिट पर ट्रांजैक्शन। फिर इसी के बाद मान लो आपको कैपिटल मार्केट्स या फिर फॉरवर्ड इनवर्ड रेमिटेंस लेनी है तो वहाँ से 2 लाख रुपए पर ट्रांजैक्शन की आपकी लिमिट रहती है। मान लो आपको किसी आईपीओ में इनिशियल पब्लिक ऑफर में आपको ऑफरिंग में आपको पैसा लगाना है या फिर रिटेल डायरेक्ट स्कीम में पैसा लगाना है, वहाँ पे जो ट्रांजैक्शन की लिमिट रहती है वो रहती है 5 लाख रुपए तक की। ठीक है, याद रखेंगे। फिर इसी के साथ साथ अभी अगर आपको याद हो यूरोप में भी आपका यूपीआई यूज करने की बात की गई थी। फिर अगर मैं मोबीक्विक सिस्टम्स लिमिटेड की बात करूं तो कब इस्टेब्लिश किया गया, 2009 में इसको इस्टेब्लिश किया गया था। गुरुग्राम हरियाणा में इसका हेडक्वार्टर है और co founder and MD and chief executive officer कौन रहेंगे, बिपिन प्रीत सिंह।
ठीक है, चलिए नेक्स्ट पे आते हैं। नेक्स्ट कह रहा है आपका which of the small finance bank has launched an application for micro banking rural customers. यहाँ पे आपको स्मॉल फाइनेंस का बैंक का नाम बताना है और इस एप्लीकेशन का भी नाम बताओ जिस जो एप्लीकेशन लॉन्च की गई है by the small finance bank. तो सबसे स्मॉल फाइनेंस बैंक देख लेते हैं, वो है आपका उज्जीवन स्मॉल फाइनेंस बैंक। इन्होंने एक एप्लीकेशन लॉन्च की है for micro banking rural customers के लिए। इस एप्लीकेशन का जो लॉन्च की गई है ये बैंकिंग रूरल कस्टमर, ये बेसिकली क्या है, जो डिसेबल लोग हैं जिनको पढ़ना और लिखना नहीं आता है ढंग से, उनके लिए ये एप्लीकेशन लॉन्च की गई है। और इस एप्लीकेशन का नाम क्या रहेगा, हेलो उज्जीवन। ठीक है, हेलो उज्जीवन ये एप्लीकेशन का नाम रहेगा जो कि डिजिटली चैलेंज लोगों के लिए लॉन्च की गई है। ये एप्लीकेशन आपकी छः रीजनल लैंग्वेजेस में लॉन्च की गई है जो कि है हिंदी, मराठी, बंगाली, तमिल, गुजराती, कन्नड़, ओरिया एंड असमीज। ये एप्लीकेशन आपकी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस और मशीन लर्निंग पे बेस्ड रहेगी। यहीं पर अगर आपकी डायलेक्ट्स चेंज हो जाती है तो जो आपका ऐप इंजन है मशीन लर्निंग और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की मदद से आपके डायलेक्ट को भी यहाँ पे ट्रेस कर सकता है, पता कर सकता है और उस हिसाब से आपको रिजल्ट दे सकता है। फिर इसी के साथ साथ यहाँ पे आप ईएमआई आपको करानी हो, आपको एफडी करानी हो, आपको रिकरिंग एफडी करानी हो, तो उन सारी चीज़ों की भी यहाँ पे आपको फीचर्स प्रोवाइड किए जाते हैं। इसके साथ साथ ये आपका बोलने का वॉइस का भी फीचर यहाँ पर होता है कि वो आपको बोल के भी सारी चीज़ें बताता रहेगा। और बोलूँ तो ये एप्लीकेशन थ्री वीज पे वर्क करती है, वॉइस, विजुअल एंड वर्नाकुलर, ये तीन फीचर्स पे ये आपकी बेस रहती है। ठीक है, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट हेलो उज्जैन एप्लीकेशन का नाम रहेगा। उज्जैन स्मॉल फाइनेंस बैंक के द्वारा इसको लॉन्च किया गया था। और आपके जो लोग पढ़ नहीं सकते, लिख नहीं सकते, जिनको अभी डिजिटल की इतनी नॉलेज नहीं है, उनके लिए ये एप्लीकेशन बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहने वाली है। और कितनी रीजनल लैंग्वेज में लॉन्च की गई थी, आठ रीजनल लैंग्वेज में इसको लॉन्च किया गया है। नेक्स्ट नेक्स्ट है इंश्योरेंस मॉल पोर्टल। ये किसके द्वारा लॉन्च किया गया और ये क्या है? जैसे मॉल है तो मॉल में आप जाते हैं, आपको सारी चीज़ मिल जाती है, चाहे आप अपने शूज़ लेने जाएं, चाहे आप अपनी जीन्स लेने जाएं, चाहे आप अपने क्या कहते हैं कोई इलेक्ट्रॉनिक्स का सामान लेने जाए, चाहे खाने पीने भी जाए, तो वहाँ पर आपको सब कुछ मिल जाता है। और इसके आगे आ गया इंश्योरेंस मॉल। तो अब इंश्योरेंस से रिलेटेड जितनी भी आपकी सर्विसेज हैं, जितनी भी आपकी पॉलिसीज हैं, वो यहाँ पे सारी इस पर्टिकुलर इंश्योरेंस मॉल पे रहेंगी। और पोर्टल आ गया तो पोर्टल होती है वेबसाइट। ठीक है, तो एक वेबसाइट लॉन्च की गई है जो कि इंश्योरेंस के लिए है, जहाँ पे मल्टीपल आपको पॉलिसीज मिलेंगी। यहाँ पर 250 प्लस पॉलिसी रहेंगी जो कि आपके टाइम के साथ कॉन्स्टेंटली अपडेट होती रहती हैं ताकि वो रेलेवेंट रहे। ये आपका इंश्योरेंस मॉल पोर्टल किसके द्वारा लॉन्च किया गया है? बजाज फाइनेंस लिमिटेड के द्वारा इसको लॉन्च किया गया है ताकि यहाँ पे लोगों को इजी बाय एक्सपीरियंस प्रोवाइड किया जा सके, ताकि वो क्वालिटी सर्विसेज का फ़ायदा उठा सके और उनको कोई भी प्रॉब्लम आती है, एक तो देखो जाना नहीं पड़ेगा, सबसे बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ तो हो गई कि इतना भीड़ में उनको कहीं जाना नहीं पड़ेगा, वो घर बैठे बैठे वेबसाइट की मदद से इस इंश्योरेंस मॉल को इनका फ़ायदा उठा सकते हैं और ऑनलाइन ही अपने लिए सर्विस बुक कर सकते हैं। यहाँ पे 250 से प्लस आपकी सर्विस रहती है। फिर आपको ऑनलाइन सपोर्ट भी यहाँ पे प्रोवाइड किया जाता है कि कोई भी दिक्कत आती है तो आप ऑनलाइन यहाँ पे बात कर सकेंगे। फिर इसी के साथ साथ देखेंगे ये पॉलिसी ऑफर करती है इन अ सिंगल प्लेटफॉर्म, जहाँ पे आपकी health insurance, two wheeler insurance, four wheeler insurance भी रहती है, आपकी pocket insurance subscription, investment plans भी यहाँ पे ऑफर किए जाते हैं। ऑलराइट, तो अगर अब मैं बात करूं बजाज फाइनेंस लिमिटेड की, तो मैनेजिंग डायरेक्टर कौन रहेंगे? राजीव जैन, और इनका हेडक्वार्टर पुणे महाराष्ट्र में रहेगा। ठीक है, तो ये बजाज फाइनेंस लिमिटेड के द्वारा इंश्योरेंस मॉल पोर्टल लॉन्च किया गया था फॉर इजी बाय एक्सपीरियंस, जहां पे 250 प्लस आपकी सर्विसेज प्रोवाइड, 250 प्लस पॉलिसीज प्रोवाइड की जाती हैं, जो कि keep on changing with time. Next, ये भी इंपॉर्टेंट रहेगा फ्रेंड्स, मार्क करेंगे। हम बात करते हैं इंडियन हाइड्रोजन अलायंस की। अब बेसिकली हम जानते हैं हाइड्रोजन को एक ग्रीन फ्यूल की तरह देखा जा रहा है और इसको काफ़ी प्रॉमिसिंग फ्यूल समझा जा रहा है फॉर द फ्यूचर. बहुत सारी कंट्रीज इस फ्यूल पे बैट कर रही हैं। इवन इंडिया ने अपना नेशनल हाइड्रोजन मिशन भी समझ बोला, अभी लॉन्च किया था और यहाँ पे उन्होंने रोड मैप भी लाया था कि हम कैसे आगे बढ़ेंगे। इवन काफ़ी सारे प्रोजेक्ट्स लॉन्च किए जा रहे हैं। तो इसी के लिए अभी यूरोपियन इन्वेस्टमेंट बैंक ने एग्री करा है to join Indian hydrogen alliance और इन्होंने प्लेज किया कि हम एक बिलियन यूरो हम एक बिलियन यूरो प्रोवाइड करेंगे for large scale green hydrogen projects in India. मतलब जो भी आपके हाइड्रोजन प्रोजेक्ट्स इंडिया में डेवलप किए जा रहे हैं उसमें हम ये इन्होंने एक बिलियन यूरो का अमाउंट फंड किया है ताकि हम और बेटर तरीके से और जगह पर ये अपना फंड को यूटिलाइज करके बेटर हाइड्रोजन प्रोजेक्ट्स को ला सकें। और इवन आप देखेंगे जैसे असम में जोरहट में बन रहा है, तो ये प्रोजेक्ट्स में कहीं ना कहीं हाइड्रोजन की मदद से आप देखेंगे आने वाले टाइम में जो हम non renewable sources of energy से रिन्यूएबल सोर्सेज ऑफ एनर्जी पे शिफ्ट कर रहे हैं और हम बात कर रहे हैं कि हम कार्बन न्यूट्रल हो जाएंगे, जैसे इंडिया ने बोला कि 2070 तक इंडिया कार्बन न्यूट्रल हो जाएगा। तो इन सब प्लान्स को एक रियलिटी में बदलने के लिए हमें शिफ्ट करना पड़ेगा और ग्रीन हाइड्रोजन एक one of the promising fuel है फ्यूचर का। ऑलराइट, इसी के साथ साथ अगर मैं बात करूं यूरोपियन यूनियन, याद रखेंगे यूरोपियन यूनियन का एक इनिशिएटिव है ग्लोबल गेटवे इनिशिएटिव। ये प्रमोट करता है ताकि ग्लोबली रीजनल कनेक्टिविटी हो सके, जैसे फॉर डिजिटली आपके ट्रांसपोर्ट से रिलेटेड, फिर आपकी हेल्थ में, एनर्जी में, एजुकेशन सेक्टर में ग्लोबली एक जगह से दूसरी जगह इजीली हम कनेक्टिविटी कर सकें। ये ग्लोबल गेटवे इनिशिएटिव किसका है? ये यूरोपियन यूनियन का रहेगा। फिर अगर मैं यूरोपियन इन्वेस्टमेंट बैंक की बात करूं, वर्नर हॉयर प्रेसिडेंट, 1958 में इसको एस्टेब्लिश किया गया था और लग्जमबर्ग में यहाँ पे हेडक्वार्टर रहेगा। तो याद रखेंगे यूरोपियन इन्वेस्टमेंट बैंक ने प्लेज किया to join Indian hydrogen alliance और यहीं पर एक बिलियन यूरो इन्होंने इन्वेस्ट करने की बात की टू इंडियन गवर्नमेंट एंड यहाँ पे, ताकि जो हाइड्रोजन से रिलेटेड प्रोजेक्ट्स हैं वहां पर इन्वेस्टमेंट की जा सके। नेक्स्ट, नेक्स्ट है आईआईएससी बेंगलोर ने किस ऑर्गेनाइजेशन के साथ अभी रिसर्च एंड डेवलपमेंट के लिए हैंड्स ज्वाइन किए in electrostatic discharge protection. Electrostatic discharge protection के लिए अभी रिसेंटली किस ऑर्गेनाइजेशन ने आईआईएससी बेंगलोर के साथ टाई अप किया? तो याद रखेंगे वो रहेगी सैमसंग। और सैमसंग का आर्म है एक आपका, वो है क्या? सैमसंग का जो आर्म रहेगा S S I R, Samsung semiconductor India research, ये सब्सिडरी है सैमसंग की। इन्होंने आईआईएससी बेंगलोर कर्नाटका के साथ टाई अप किया ताकि इलेक्ट्रोस्टैटिक डिस्चार्ज प्रोटेक्शन के लिए यहाँ पे रिसर्च एंड डेवलपमेंट की जा सके। अब जैसे इलेक्ट्रोस्टैटिक रिसर्च क्या होता है, जैसे आपने कभी आप कुर्सी पे बैठेंगे, आप प्लास्टिक वाली, और आप खुद को वहाँ पर रब करके देखेंगे ना, उसके बाद आप किसी को टच करेंगे तो आपको हल्का सा शॉक लगता है। या फिर सिंथेटिक क्लोथ पे आप कभी रब करेंगे ना, उसके बाद आप देखेंगे आपका बॉडी चार्ज हो जाती है, वो होता है इलेक्ट्रोस्टैटिक डिस्चार्ज। ऑलराइट, तो उसके ऊपर आगे वर्क करने के लिए, उसके ऊपर हम रिसर्च एंड डेवलपमेंट करने के लिए ही आईआईएससी बेंगलोर ने सैमसंग सेमीकंडक्टर इंडिया रिसर्च के साथ टाई अप करा। अगर मैं सेमीकंडक्टर मैन्युफैक्चरिंग की बात करूं तो इंडिया में कहां पे सेमीकंडक्टर मैन्युफैक्चरिंग हब बनने जा रहा है, वो है गुजरात में। सेमिकॉन इंडिया कहां पर हुई थी, वो बैंगलोर में हुई थी। किसके द्वारा इनॉग्रेट की गई थी? प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी के द्वारा इनॉग्रेट की गई थी। एसएसआई की बात करूं तो मैनेजिंग डायरेक्टर कौन रहेंगे? बालाजी सौविराजन। हेडक्वार्टर बेंगलोर कर्नाटका में रहेगा। 1996 में एस्टेब्लिश किया गया था। आईआईएससी बेंगलोर की बात करूं तो गोविंदन रंगाराजन यहाँ के डायरेक्टर रहेंगे। हेडक्वार्टर रहेगा बेंगलोर कर्नाटका में और कब एस्टेब्लिश किया गया था? 1909 में इसको एस्टेब्लिश करा गया था।
Moving on, next, Russia ने अभी किस कंट्री के साथ एक एमओयू साइन किया LNG supply and low carbon ammonia के लिए? वो रहेगी कौन सी कंट्री? इंडिया। और ये तो हो गया कंट्रीज की बात कि रशिया और इंडिया ने टाई अप किया। इसी के साथ साथ एक और चीज याद रखो, जब से वॉर शुरू हुई है ना और यूएसए ने एंड यूरोपियन नेशंस ने रशिया पे सैंक्शंस लगा दिए हैं, तब से इंडिया का जो इंपोर्ट है रशिया से वो 33 टाइम्स बढ़ गया है फॉर क्रूड ऑयल। और क्रूड ऑयल में भी कौन सा? वर्जिन ऑयल, वो ऑयल रहेगा, ठीक है। ये 33 टाइम्स ज्यादा इंपोर्ट कर रहे हैं। और फिर रश इंडिया अपना ऑयल को डायरेक्टली किसको बेच रहा है? यूएसए को बेच रहा है। तो हम कहें तो यूएसए इनडायरेक्टली इंडिया से ऑयल परचेज कर रहा है रशिया पे सैंक्शन लगा के। तो देखो ये तो हो गई कंट्रीज की बात। अब कंट्रीज के अलावा नाम याद रखो, रशिया की कौन सी कंपनी है जो ये एलएनजी बेच रही है इंडिया को एंड नेचुरल गैस? तो याद रखेंगे रशिया का second largest natural gas producer वो है नोवाटेक। रशिया का second largest natural gas producer Novatek India के दीपक फर्टिलाइजर्स को, और इंडिया से है दीपक फर्टिलाइजर्स, ये बाय कर रहे हैं liquefied natural gas and low carbon ammonia from Novatek, ठीक है, याद रखेंगे, काफी इंपॉर्टेंट। ये जो एमओयू है ये साइन करता है long term LNG deliveries to Deepak Fertilizers including from the Arctic LNG two project. अब उनको कहां से भेजना है रशिया को, वो ये डिपेंड करें, पर रशिया की कंपनी आ जाती है नोवटेक, जो यहाँ पे एलएनजी सप्लाई करेगी दीपक फर्टिलाइजर्स को। ये इंडिया के लिए ही अच्छा है, एक तो दोनों देशों के बीच में जो ट्रेड है वो बढ़ेगा, और आप देखेंगे इंडिया की जो डिमांड है, मतलब हम कहें तो इंडिया को अब एनर्जी सेक्टर में डिपेंडेंट नहीं रहना पड़ेगा। एनर्जी सेक्टर में इनको कोई ज़्यादा दिक्कत नहीं आने वाली है, क्योंकि इन्होंने बहुत ज़्यादा हमने ऑयल को इंपोर्ट कर लिया है एंड हमारे लिए ही ये एनर्जी सिक्योरिटी के लिए बहुत अच्छी बात है, ठीक है। फिर अगर मैं नोवाटेक की बात करूं तो ये रशिया में हेडक्वार्टर है, 1994 में इसको एस्टेब्लिश किया गया था। और अगर दीपक फर्टिलाइजर्स की बात करूं तो पुणे में इनका हेडक्वार्टर रहेगा और 1979 में इसको एस्टेब्लिश करा गया था। मूविंग ऑन, नेक्स्ट हम बात करते हैं, यह है एल्डविस। एडलविस, एडलविस का नाम चेंज करके, एडलविस जनरल इंश्योरेंस का नाम चेंज करके अब क्या रख दिया गया है, वो है Zuno general insurance, Zuno GI, Zuno general insurance अब नाम रख दिया गया है आपका किसका, एल्डविस जनरल इंश्योरेंस का। काफी इंपॉर्टेंट, इसको मार्क करेंगे, ये आपके लिए काफी बेनिफिशियल रहने वाला है, तो do mark it, ठीक है।
चलिए नेक्स्ट पे आते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं एल्डविस जनरल इंश्योरेंस, इन्होंने खुद को रीब्रांड कर लिया जूनो जनरल इंश्योरेंस, जो कि एक नई एज की insurer with the ambition to reimagine and redefine insurance to make easy, friendly and transparent transaction हो सके, इंश्योरेंस लोगों को प्रोवाइड किया जा सके, कन्वीनियंट हो सके, ज़्यादा बेटर सर्विस प्रोवाइड किया जा सके, ज़्यादा बेटर इंश्योरेंस प्रोडक्ट्स प्रोवाइड किए जा सके लोगों को। ठीक है, चलिए मूविंग ऑन, नेक्स्ट आ जाता है टीसीएस। टीसीएस ने अभी रिसेंटली एक डील साइन की है यूके के फिनिक्स ग्रुप के साथ, और ये डील जो साइन की गई है छह सौ, six hundred million British pound sterling की ये डील साइन की गई है बेसिकली। ठीक है, यहाँ पर जो टीसीएस है वे ये क्या करेगी, अपना नेटवर्क की मदद से जो फिनिक्स है उनके रीअश्योर बिजनेस को हैंडल करेगी, वहां पे एडमिनिस्ट्रेशन सर्विस प्रोवाइड करेगी as a part of this agreement. तो आई रिपीट, और टीसीएस हम जानते हैं आपके सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट कंपनी है, तो ये यूके के फिनिक्स ग्रुप के लिए जो भी कम्युनिकेशन सिस्टम होंगे, जो भी आपके एडमिनिस्ट्रेशन सर्विस से रिलेटेड सॉफ्टवेयर होंगे, वो सारे यहाँ पे प्रोवाइड किए जाएंगे अंडर दिस पर्टिकुलर एग्रीमेंट, जो रहेगा for 600 million pound sterling का। Moving on, which Indian music composer and producer, इन्होंने अभी अपना थर्ड ग्रैमी अवार्ड जीता and dedicated his trophy to India. तो याद रखेंगे अभी रिसेंटली वो कौन रहेंगे, वो है रिकी केज। आप इनको पिक्चर में देख सकते हैं, इन्होंने अपना थर्ड ग्रैमी अवार्ड जीता है अभी recently during the sixty fifth annual Grammy awards, जो कि अभी कहां पर हुए थे, Los Angeles, United States of America, California में हुए थे। कहां पर हुए थे, क्रिप्टो डॉट कॉम एरिना में हुए थे, जो कि लॉस एंजलिस कैलिफोर्निया यूएसए में है। यहां पर याद रखेंगे रिकी केज जो कि Indian music composer and environmentalist हैं, ये आपके बेंगलोर से बेस्ड हैं और इनको इन्होंने अपना थर्ड ग्रैमी अवार्ड को जीता है recently during the sixty fifth annual Grammy awards. काफी इंपॉर्टेंट, इसको मार्क करके चलेंगे। ठीक है, फिर इस यहीं पे अगर हम देखें तो क्वेश्चन आ सकता है ये कहां से बिलोंग करते हैं इंडिया में, बैंगलोर से बिलोंग करते हैं। कौन से नंबर का अवार्ड जीता, थर्ड ग्रैमी अवार्ड जीता। कहां जीता, sixty fifth annual Grammy awards के दौरान जीता। और कहां पर हो रहे थे ये, लॉस एंजलिस कैलिफोर्निया में हो रहे थे। ठीक है, और इनकी जो एल्बम है डिवाइन टाइड्स, इसके लिए इनको इस अवार्ड से सम्मानित करा गया है। चलिए नेक्स्ट पे आते हैं। नेक्स्ट हम बात करेंगे पीसीआई के Raja Ram Mohan Roy national award for excellence in journalism. PCI क्या होता है आपका, प्रेस काउंसिल ऑफ इंडिया। तो प्रेस काउंसिल ऑफ इंडिया के द्वारा एक अवार्ड दिया जाता है, वो है Raja Ram Mohan Roy national award for excellence in journalism, ताकि जो जर्नलिस्ट हैं वो अपना काम और शिद्दत से कर सके, और मेहनत से कर सके, और डेडिकेशन से कर सके, और उनको मोटिवेट करने के लिए ही ये राजा राम मोहन रॉय नेशनल अवार्ड से सम्मानित किया जाता है for the excellence in journalism. तो 2020 के लिए किनको सम्मानित किया गया, वो है ए बी के प्रसाद। फिर याद रखेंगे ये जो अवार्ड है ना पीसीआई प्रेस काउंसिल ऑफ इंडिया के द्वारा इस्टेब्लिश किया गया था, पहली चीज। दूसरा याद रखेंगे, जो हम राजा राम मोहन रॉय की बात करते हैं तो राजा राम मोहन रॉय ये किन के फाउंडर थे? ये ब्रह्मो समाज के फाउंडर थे, ठीक है, ब्रह्मो समाज के फाउंडर थे। इन्होंने ही वर्ड दिया था हिंदुइज्म, इन्होंने ही वर्ड दिया था Hinduism to English language for the first time in 1816। और इसी के साथ साथ इनको फादर ऑफ मॉडर्न इंडिया भी बोला जाता है और इनको फादर ऑफ बंगाल रेनेसेंस भी बोला जाता है। तो ये तीन चार चीजें आपको राजा राम मोहन रॉय से रिलेटेड भी डेफिनेटली याद रखनी पड़ेंगी, ठीक है। और इसी से रिलेटेड एक और चीज, जो ये अवार्ड होता है इसके साथ 1 लाख रुपए, एक साइटेशन और एक प्लेक से भी सम्मानित किया जाता है। और अभी 2020 के लिए Raja Ram Mohan Roy national award for excellence in journalism for 2020 किनको मिला? ए बी के प्रसाद को। यह अवार्ड किसके द्वारा दिया जाता है? प्रेस काउंसिल ऑफ इंडिया के द्वारा दिया जाता है, ठीक है। कब से देते आ रहे हैं इस अवार्ड को? 2012 से यह अवार्ड देना स्टार्ट किया गया है। नेक्स्ट, नेक्स्ट बात करते हैं एनटीपीसी। एनटीपीसी ने अभी ATD best award for the six time जीता है। ये एटीडी क्या है? Association for talent development best award. यहां पर इनको इस अवार्ड से सम्मानित किया गया for the sixth time. Alright, highly important. NTPC काफी सक्सेसफुल है इन डेवलपिंग एन इकोसिस्टम, जिससे यहाँ पे जो एम्प्लॉयज है ना वो अपने स्किल सेट को काफी ग्रो करते हैं और काफी अच्छा यहाँ पर एक एम्प्लॉयज का एनवायरनमेंट बना रहता है। इसी के लिए एनटीपीसी को अभी six time ATD best award से सम्मानित किया गया है for the six time for 2023। इससे पहले 2017, 18, 19, 20, 22, 17, 18, 19, 20, 22 और अब 23 में, इन सालों में इनको सम्मानित किया गया with this award. And ATD ये आपका रहेगा association for talent development best award for 2023। Alright, highly important. ATD best award की बात करें, ये 2003 में स्टैब्लिश किए गए थे। And the best award winner circle include small and large private sector bank, public, large private organisations, public non profit organisations along the globe. फिर एनटीपीसी की अगर मैं बात करूं तो एनटीपीसी की चेयरमैन एंड मैनेजिंग डायरेक्टर कौन रहेंगे? गुरदीप सिंह। इनका हेडक्वार्टर कहां पर है? न्यू दिल्ली में। कब एस्टेब्लिश किया? 1975 में इसको एस्टेब्लिश करा गया था। फिर बात करते हैं हम जरा एक ऑब्यूटरी की जिनका रिसेंटली निधन हो गया, वो है Italian Olympic skier Elena Fanchini. ठीक है, ये इटली से बिलोंग करती हैं। इन्होंने 3 बार विंटर ओलंपिक्स में पार्टिसिपेट किया, 2006, 10 और 14 में। 6 टाइम वर्ल्ड चैंपियनशिप में इन्होंने पार्टिसिपेट किया एंड इनका रिसेंटली अभी निधन हो गया इटली में at the age of 37 due to cancer. और इनका जन्म हुआ था 30 अप्रैल 1985 में लॉवरे इटली में।
मूविंग ऑन, नेक्स्ट बात करते हैं साउथ इंडियन बैंक की। साउथ इंडियन बैंक ने अभी तेलंगाना गवर्नमेंट के साथ पार्टनर किया टू फैसिलिटेट ऑनलाइन पेमेंट्स। जो ऑनलाइन पेमेंट्स होंगी उसके लिए साउथ इंडियन बैंक ने किसके साथ टाई अप किया है? आपका तेलंगाना बैंक के साथ इन्होंने टाई अप किया। काफी इंपॉर्टेंट, इसको मार्क करेंगे, ठीक है। साउथ इंडियन बैंक ने अभी टाई अप किया है तेलंगाना गवर्नमेंट के साथ ताकि गवर्नमेंट का जो ऑनलाइन रेवेन्यू होती है, जो रिसिप्ट होती हैं, वो कलेक्ट कर सके on the behalf of Telangana government. इससे क्या होगा, एक तो आपकी डिजिटाइजेशन बढ़ेगी, दूसरा मदद क्या होगा, लोगों को फिजिकली जाके पेमेंट नहीं करनी पड़ेगी, they can online pay the amount through the with the help of this South Indian Bank. और इसी के लिए इन्होंने एक वेबसाइट भी लॉन्च किया जो कि है S I B E R net. ये प्लेटफॉर्म एक वेबसाइट रहेगी S I B E R net, cyber net. इसके थ्रू यहाँ पर तेलंगाना के लोग इजीली पेमेंट कर पाएंगे ऑनलाइन, ठीक है। ये एक साइबर ट्रेजरी रहेगी। यहाँ पर आप देखेंगे आपको कोई फीस देनी है, आपको चार्ज देना है, टैक्स पे करना है, या किसी भी चीज़ की आपको यहाँ पे पेमेंट करनी होगी, किसी भी ड्रग की या किसी भी ऑर्गेनाइजेशन की, तो आप यहाँ पे ऑनलाइन ईजिली पे कर पाएंगे, ठीक है, साइबर नेट की मदद से। फिर इसी के साथ साथ आपको याद रखना है एस आई बी बैंक की अगर मैं बात करूं, साउथ इंडियन बैंक की, Murali Ramakrishnan managing director and chief executive officer रहेंगे। हेडक्वार्टर रहेगा थिसूर केरला और टैगलाइन रहेगी experience next generation banking. Next पे आते हैं इंडिया हेल्थ, इंडिया हेल्थ, यहाँ पे एक याद रखो लिंक भी है, India health link I H L, इन्होंने कभी डील साइन करी किस स्टेट गवर्नमेंट के साथ ताकि हेल्थ एटीएम्स को सेटअप किया जा सके। और यहाँ पर 4600 community and primary health care centres में ये आपकी एटीएम्स को सेटअप करने की बात की गई, जिसको एच पॉड बोला जाता है। बेसिकली ये क्या होता है, आपका एक डिजिटली आपका, आप इसको टच स्क्रीन के तौर पे एक पोर्ट, अ, जैसे एटीएम मशीन होती है ना, वैसे ही आपकी एक डिवाइस होता है। आप इस पे जाके अपने हेल्थ से रिलेटेड सारे पैरामीटर्स भी चेक कर पाएंगे। काफ़ी हेल्पफुल रहता है ताकि किसी इंडिविजुअल व्यक्ति को अपने हेल्थ से रिलेटेड कोई चेक करना है, ठीक है, कोई इन्फॉर्मेशन लेनी है, आपको वेट चेक करना है, हाइट देखनी है, आपको अपना और कोई बीमारी से रिलेटेड कोई अपना डाटा निकालना है, तो उसके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहता है, ठीक है। ये एक सेल्फ सर्विस रहता है, वॉक इन एटीएम होता है ये आपका, जहाँ पे 20 प्लस वाइटल पैरामीटर्स को प्रोवाइड किया जाता है, जैसे blood pressure, weight, pulse, temperature, ECG, और ये 10 मिनट के अंदर आपका सारा हेल्थ चेकअप कर देता है और वो आपको जो भी इंफॉर्मेशन होती है वो प्रोवाइड करा सकता है। तो ये वॉक इन रहता है, जैसे एटीएम में जाके आप पैसे निकालते हैं, सिमिलरली आप जाके अपने हेल्थ से रिलेटेड रिसिप्ट यहाँ पे निकाल सकेंगे। तो ये इंडिया हेल्थ लिंक ने किस गवर्नमेंट के साथ टाइप किया for such H pods, health pods, वो रहेगा यूपी गवर्नमेंट, ठीक है। ऑलमोस्ट 4600 सेंटर्स में ये हेल्थ पॉड सेटअप किए जाएंगे and it is a first of its kind service जो भी प्रोवाइड की जा रही है एंड काफ़ी ज़्यादा इनोवेटिव ये रहेगी फ्यूचर में। जैसे हम जानते हैं यूपी चाहता है कि हम अपने सिटीज़ को ग्लोबल स्टैंडर्ड के हिसाब से बनाएं, तो ये अपने एम में अभी सक्सेसफुल होते दिख रहे हैं। इवन यूपी की बात करें तो ग्लोबल इन्वेस्टर समिट होगी अभी फरवरी मंथ में, कहां पर? लखनऊ में।
ठीक है, फिर इंडिया हेल्थ लिंक्स की बात करें तो डायरेक्टर कौन रहेंगे? कृष्ण गोयल जी। हेडक्वार्टर कहाँ रहेगा? करनाल हरियाणा में। कब स्टैब्लिश की गई थी? 2013 में। चलिए नेक्स्ट पे आते हैं। यहाँ पे आप इसके बारे में पढ़ सकते हैं, सेम चीज दी गई है। एचपॉड क्या है? HPOD is a self service walk in health ATM where individuals can get their screening for 20 plus health vital parameter जैसे blood pressure, weight, pulse, temperature, ECG, and it can be done within 10 minutes and receive an instant report without any paramedic assistance. Next, next हम बात करते हैं ऑर्गेनिक फार्मिंग पे अभी ज्यादा स्ट्रेस किस स्टेट के द्वारा दिया जा रहा है, वो है जम्मू, किस स्टेट या यूनियन टेरिटरी के द्वारा दिया जा रहा है, वो है जम्मू एंड कश्मीर। ठीक है, इन्होंने एक प्रोजेक्ट लॉन्च किया ताकि सस्टेनेबल एग्रीकल्चर को प्रमोट किया जा सके with focus on agriculture farming. यहाँ पे 84 करोड़ रुपीस स्पेंड करने की बात की गई in the next 5 years for organic farming and यहाँ पर 12,600 से भी ज्यादा जॉब्स क्रिएट करने की बात की गई एंड 300 एंटरप्राइजेस बनाने की बात की गई जो कि ऑर्गेनिक फार्मिंग से रिलेटेड होगा। ऑर्गेनिक फार्मिंग का एक ही जो छोटा सा नुकसान रहता है वो क्या होता है, स्टार्टिंग ईयर में जब आप इसका स्टार्ट करते हैं, आप केमिकल और फर्टिलाइजर्स यूज नहीं करते हैं, तो 1 से 2 साल जो आपकी उपज होगी, जो हार्वेस्ट होगी, वहां पे आपको दिक्कत देखने को मिल सकती है। लेकिन उसके बाद जो नॉर्मल हार्वेस्ट होती है ना, एवरेज हार्वेस्ट से भी ज्यादा हार्वेस्ट आपको मिलती है थ्रू दिस ऑर्गेनिक फार्मिंग। तो इसीलिए जम्मू एंड कश्मीर गवर्नमेंट ने अभी प्लान किया ताकि हम सस्टेनेबल एग्रीकल्चर पे शिफ्ट करेंगे और इसी के लिए आने वाले 5 साल में 84 करोड़ रुपए स्पेंड करने की बात की गई एंड 12,600 जॉब्स एंड 300 एंटरप्राइज यहाँ पे इस्टेब्लिश होने की बात की गई है। So that's all for the day friends. अब आ जाते हैं आपके रिवीजन पे। मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस ने एक एग्रीमेंट साइन किया with L and T to promote to procure 41 modular bridges जिसकी लागत रहेगी 2585 करोड़ रुपीस इंडियन आर्मी के लिए। आरबीआई की bi monthly policy monetary policy release की गई और रेपो रेट यहाँ रेज कर दिया गया टू 6.5%। मोबीक्विक वो पहला फिनटेक ऐप बन गया to offer UPI payment through RuPay credit cards. Ujjivan small finance bank की बात करें, इन्होंने लॉन्च किया an app to ease banking access for digitally challenged people. Bajaj finance, finance ने लॉन्च किया इंश्योरेंस मॉल पोर्टल को। ईआईबी यूरोपियन इन्वेस्टमेंट बैंक ने एग्री किया to join I Indian Hydrogen Alliance and pledges to provide 1 billion euros in funding for large scale green hydrogen projects in India. Samsung Semiconductor India Research and IISc partner किया for research and development in electrostatics discharge protection. Novatech and Deepak Fertilizers ने एक एमओयू साइन किया LNG supply for LNG supply and low carbon ammonia के लिए। एल्डेवाइस जनरल इंश्योरेंस ने रीब्रांड किया खुद को जूनो जनरल इंश्योरेंस के नाम से। टीसीएस ने बैक किया 600 मिलियन British pound sterling के लिए deal with for UK Phoenix group. और ये टीसीएस सॉफ्टवेयर डेवलप करती हैं, तो ये सारा इनका यूके फिनिक्स ग्रुप का एडमिनिस्ट्रेशन संभालेंगी by providing various softwares. Grammy 2023 की बात करें तो बेंगलुरु बेस्ड रिकी केज, इन्होंने अपना थर्ड ग्रैमी जीता during the sixty fifth annual Grammy awards. A B K Prasad की बात करें, they have been chosen for PCI Raja Ram Mohan Roy national award for excellence in journalism 2020। ATD best awards 2023 हुए थे अभी रिसेंटली, और एनटीपीसी को बेस्ट, एनटीसीपी ने जीता, एनटीपीसी ने जीता best ATD best award for the sixth time. फिर इटली की ओलंपिक स्कीयर एलेना फैंचिनी, इनका रिसेंटली निधन हो गया। एसआईबी साउथ इंडियन बैंक ने पार्टनर किया तेलंगाना गवर्नमेंट के साथ टू फैसिलिटेट ऑनलाइन पेमेंट्स। और इंडिया हेल्थ लिंक्स, इन्होंने एक एमओयू साइन किया यूपी गवर्नमेंट के साथ to set up health ATMs. Jammu and Kashmir government की बात करें तो इन्होंने लॉन्च किया है एक project to promote sustainable agriculture with focus on organic farming. तो दोस्तों ये थे हमारा सेशन। अब आ जाते हैं आज के होमवर्क पर। पहला क्वेश्चन, इंडिया ने एग्री किया for a trilateral cooperation initiative in the field including energy, defence, economy with which countries. Next, which union ministry implemented FAME adoption and manufacturing of electric vehicle, जो कि आपका फेम रहेगा। ये स्कीम किस यूनियन मिनिस्ट्री ने अडॉप्ट की? Third, ministry of cooperation signed a memorandum of understanding with which ministry to enable primary agriculture credit societies function as common service center. तो ये तीन आपके होमवर्क क्वेश्चंस रहेंगे। आई होप फ्रेंड्स आपको सेशन पसंद आया। सेशन पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर दें और कमेंट करके ज़रूर बताएं आपके क्या व्यूज़ रहेंगे। सेशन पसंद आ रहा है तो ये काम आपको ज़रूर करना है फ्रेंड्स। एंड आई होप आपकी प्रिपरेशन अच्छी चल रही है। जो भी चीज़ें समझ नहीं आती आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, आपका वहीं पे डेफिनेटली रिप्लाई मैं अगली वीडियो में डेफिनेटली आपको एक्सप्लेन करूंगा। So that's all for the day friends, thank you and have a nice day.
That's all for the day friends, ये हमारी वीडियो थी। आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। इसी के साथ साथ फ्रेंड्स आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, आप टेलीग्राम चैनल पे जाके हमें फॉलो कर सकते हैं। एंड इसी के साथ साथ अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम आ रही है या तो पेमेंट में या हमारे कोर्सेज के साथ, तो आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं at the number seven six double seven triple three eight six two, या फिर आप हमारी मेल आईडी पे हमें मेल कर सकते हैं एंड I will make sure कि आपकी जो प्रॉब्लम है उसको जल्दी से जल्दी सॉल्व किया जाए। इसी के साथ साथ आप हमारे इंस्टाग्राम हैंडल AffairsCloud underscore official को फॉलो कर सकते हैं। कोड और याद रखना वो है VIKAS10। अगर आपको 10% का एक्स्ट्रा डिस्काउंट चाहिए तो आप VIKAS10 का कोड यूज कर सकते हैं। आपको क्रैक 10 के अलावा 10% का डिस्काउंट यहाँ पे मिलेगा। और इसी के साथ साथ अगर आपको कोई भी इश्यू आ रहा है हमारी एप्लीकेशन से रिलेटेड, वेबसाइट से रिलेटेड, या आपका कोर्स परचेज नहीं हो रहा, या आपका कोर्स परचेज हो गया, पैसे कट गए हैं, या कोई भी इशू आ रहा है, तो आप हमें कॉन्टैक्ट कर सकते हैं एट द नंबर nine six double seven double three three eight six two, या फिर आप मेल कर सकते हैं support at the rate of affairscloud dot com पे। एंड आई मेक श्योर हमारा रिप्रेजेंटेटिव आपको जल्दी से जल्दी आपको रीच करेगा एंड आपकी प्रॉब्लम को सॉल्व करेगा।
That's all for the day, friends. I hope you enjoyed the session, and you can follow us on the YouTube channel as well as apart from YouTube channel, you can go and follow us at AffairsCloud Telegram channel. And if you have any queries related to the content or the of courses offered to you or the payment which you did on the application, you can contact us on the number provided, that is 7677333862. Apart from this, friends, you can follow us on the Facebook as well as on Instagram handle, that is affairscloud underscore official. In the end, friends, if you use a code that is VIKAS10, you will be getting an additional extra 10% discount by using this code VIKAS10. Also, if you have any problem regarding the course purchase, any problem regarding to our application, you can contact us on the mobile number, that is 9677333862. And if you want to mail us, you can also mail us on support at the rate of affairscloud.com. And I assure you that our representative from us will be contacting you soon and resolving your issue.